गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल virtuous में। मैं Dhruv Dhankar, former S B I P O. तो जैसे कि आप सभी को पता है, प्री के हमारे ऑलमोस्ट तीन एग्ज़ाम्स हो चुके हैं ओवर। अब हमारा मेन फोकस जो है मेंस एग्ज़ाम पे है, फेज़ टू पे है। अभी इनसाइड कोई हमें प्रीलिम्स एग्ज़ाम का नहीं पता, छोटे मोटे एग्ज़ाम्स हैं जैसे I D B I executive, I D B I assistant manager के लिए। बट नेक्स्ट जो हमारा टारगेट है वो S B I clerk mains, R R B P O mains and R R B clerk mains का है। इसके साथ ही साथ uh, बिहार स्टेट कोऑपरेटिव मेंस के लिए भी हम टारगेट कर रहे हैं। तो मेंस के लिए बच्चों की डिफरेंट टाइप की क्वेरीज आती रहती है, जिसमें से एक फ्रीक्वेंट क्वेरी रहती है कि सर मेंस के लिए कितने मॉक दिए जाएँ, क्या डेली बेसिस पे मॉक देना ज़रूरी है, हफ्ते में कितनी बार दें, अगर डेली ना दें तो। तो मेरा सजेशन क्या है, देखिए जैसे कि लेट्स से अपने एक एग्जांपल लेते हैं आरआरबी पीओ मेंस का। आरआरबी पीओ मेंस स्पेसिफिक मैं आपको बताता हूँ। पच्चीस सितंबर की हमारे पास डेट है। आ, अब मेरा सजेशन ये रहेगा कि आने वाले तीन हफ्तों तक, मतलब आने वाले जो थ्री वीक्स हैं, इंक्लूडिंग दिस वीक, आप एक एक Mocks दीजिए। उसके बाद जो Mocks की जो नंबर है वो बढ़ा दीजिएगा। आखिरी के दो या तीन हफ्ते जो आपके पास बचेंगे उसमें आप दो दो करके Mocks और देंगे। तो आपका टारगेट ये रहना चाहिए कि यार Exam से पहले पहले रफली दस Mocks मैंने दे दिए हों अच्छे से, और टेन Mocks काफ़ी Mocks हो जाते हैं अगर मेंस की बात की जाए। और इम्पॉर्टेंट हमारे लिए है कि ये मेंस, ये जो Mocks हम दें ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए नहीं है, ये हमारा स्ट्रेटेजी फिगर आउट करने का भी एक मेथड है कि यार कौन सी स्ट्रैटेजी वर्क करती है, क्या क्या इश्यूज हम फेस करते हैं। तो उसमें एनालिसिस का पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है कि तरीके से हम हर मेंस के मॉक को एनालाइज करें, क्योंकि हर मॉक में समय भी लगता है, आपका लंबा बड़ा मॉक रहता है, लेंदी रहता है, आ, प्री के जैसे नहीं कि 45 मिनट एक घंटे में ख़त्म हो गया। फिर उसके बाद उसका प्रॉपर एनालिसिस करना, जो जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुए उन्हें भी सॉल्व करना, एक प्रॉपर अपनी चार्ट्स बनाना, रिमार्क्स लिखना कि यार ये चीज़ मुझसे हुई, ये चीज़ मुझसे नहीं हुई, क्या मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट था, क्या मेरा वीक पॉइंट था, और कौन से Mocks में अगली बार मुझे काम करना है या कौन सी गलती पे मुझे अगले मॉक में अच्छे से ध्यान देना है। तो इसको प्रॉपर तरीके से एनालाइज तभी किया जा सकता है जब आप लिमिटेड एक मॉक को मॉक की तरह ट्रीट करें, ना कि सिर्फ एक प्रैक्टिस का सोर्स ट्रीट करें। प्रैक्टिस के लिए आपके पास टेस्ट सीरीज है, आ, बहुत सारे आपको Mocks वहाँ मिल जाएंगे, सबमिट करके वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्लासेस हैं, प्लेलिस्ट ऑलरेडी चैनल पे आपको काफ़ी मिल जाएगी, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। बट जब आप मॉक देते हैं ना, मॉक आपका एक तरह से मेथड होता है कि यार मैं एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करूँगा, तो उसको फिगर आउट करने की जो स्ट्रैटेजी है ना वो Mocks के थ्रू ही टेस्ट होती है। तो मेरा सजेशन हमेशा रहता है कि मेंस से पहले पहले हमें अब इस टाइम से लेके मेंस के बीच बीच में दस Mocks देने। अब उसे कैसे इवन आउट करना चाहते हैं, एक तरीका मैंने आपको बता दिया कि स्टार्टिंग के दो तीन हफ्ते में एक एक Mocks दीजिए, फिर आप ये नंबर दो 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 करके बढ़ा दीजिएगा और रफली आपके टेन Mocks हो जाएंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि Mocks में आप अपनी स्ट्रैटेजी ट्राई आउट करें कि यार ये चीज़ काम कर रही है, ये चीज़ नहीं कर रही, ये किया, ये काम नहीं किया, जिससे बाय द टाइम आप एग्जाम में सिट करें ना, आपको पता हो कि यार मैं इस तरह से ये स्ट्रैटेजी अगर अपनाऊंगा तो मेरा मैक्सिमम स्कोर आता है।
ये आपको पता चल जाना चाहिए, ठीक है। तो ये मेरा Mocks की फ्रीक्वेंसी के रिगार्डिंग कि कितने Mocks देने चाहिए, इसके रिगार्डिंग ये एक छोटा सा सजेशन था। RRB PO main specific मैंने दिया है क्योंकि उसकी एग्जैक्ट डेट हमें पता है 25 सितंबर की। तो आई होप ये वीडियो हेल्प किया हो आपको। अब इसी तरह से मेन से रिलेटेड अगर और क्वेरीज आपके दिमाग में हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और वीडियो पसंद आया तो ज़रूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। Now that's all for today session. Good night, take care.